हेलो फ्रेंड, नमस्कार। आज मैं लेकर के आ गई रक्षाबंधन स्पेशल ख़ास मिठाई की रेसिपी। तो इस रक्षाबंधन में इस मिठाई को ज़रूर आप लोग बनाइएगा और इस रेसिपी को आप सबके साथ मैं इसलिए शेयर कर रही हूँ कि बहुत स्वादिष्ट और बहुत टेस्टी ये मिठाई बन कर के तैयार हुई थी। तो इसे कहते हैं anguri rasmalai. तो इस बार अपने भाइयों को इस मिठाई को ज़रूर बना करके खिलाइएगा और इसका इतना अच्छा टेस्ट और स्वाद आया कि आप इस मिठाई के आगे मार्केट की मिठाई का स्वाद भूल जाओगे, इतना ये टेस्टी बनती है और बनाना भी बहुत आसान है। तो एक बार ज़रूर इसे ट्राई कीजिएगा और घर पर आप बड़े आसानी से इसे बना सकते हैं और कम सामान के साथ इसे आप ढेर सारी बना करके तैयार कर सकते हैं। बनाना भी बहुत आसान है। तो पूरा वीडियो ज़रूर वॉच कीजिएगा, आप सबको बहुत पसंद आने वाली है। आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, दोस्तों में शेयर ज़रूर करें। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं रेसिपी। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक कढ़ाई रख दी है और उसमें मैंने थोड़ा सा पहले पानी ऐड किया है और अब डाल रही हूँ दूध। तो यहाँ पर मैंने एक गिलास सिर्फ दूध लिया है और इसी से मैं रसमलाई यानी रबड़ी जो बनती है उसको मैं तैयार करूँगी। और उसी में मैंने यहाँ पर तीन चम्मच चीनी ऐड किया है, छोटा चम्मच, और ज़्यादा मीठा इसको मैं बिल्कुल नहीं बनाऊँगी। और बस इसे मैं थोड़ी देर गर्म होने देती हूँ और इसके बाद फिर मैं इसमें एक और मेन इंग्रेडिएंट डालूँगी जिसके वजह से इसका टेस्ट बहुत सुपर बन करके तैयार होता है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर लिया है, ये घर का मावा बनाया हुआ है जिसे खोया या मावा जो भी बोलिए। मैं दो चम्मच यहाँ पर ऐड कर रही हूँ। अभी यहाँ पर गैस को एकदम कम कर देना है और तभी इसको डाल करके अच्छे से मिक्स करना है दूध में। मावा डालने के बाद सच मानिएगा इस रसमलाई का टेस्ट इतना स्वादिष्ट बनता है कि मत कहिए। मेरे घर में सबको बहुत पसंद आई। तो मेरी रिक्वेस्ट है कि इस रक्षाबंधन में आप लोग ज़रूर इसे बनाइए, सबको बहुत पसंद आएगी। और अब इसमें देखिए मैं डाल रही हूँ थोड़े से ड्राई फ्रूट। तो यहाँ पर मैंने काजू और पिस्ता ऐड किया है, आप चाहे तो और भी कुछ ऐड कर सकते हैं। और यहीं पे मैं थोड़ी से मीठी इलायची डाल रही हूँ, हरी वाली इलायची का पाउडर। इसका बहुत अच्छा फ्लेवर आता है तो ज़रूर इसे डालिएगा। और इस रबड़ी मतलब रसमलाई को बनाने के लिए आप खोआ बिल्कुल नहीं स्किप कीजिएगा, खोआ डाल करके ही बनाइएगा, तभी इसका आपको असली टेस्ट और स्वाद मिलेगा। तो चलिए हमें इसे कंटिन्यू बस पका लिया है, बहुत अच्छे से ये पककर तैयार हो चुकी है। और अब इसे हम एक दूसरे बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। ये देखिए, और बहुत गाढ़ी इसे बिल्कुल नहीं करना है क्योंकि ये जैसे जैसे ठंडी होगी तो ये गाढ़ी हो जाएगी। तो अब इसे हम साइड में रखते हैं और अब हम बनाएंगे इसके रसगुल्ले। तो यहाँ रसगुल्ले बनाने के लिए देखिए मैंने लिया है पनीर। तो ये पनीर से मैं बनाने वाली हूँ छेने।
के रसगुल्ले तो बहुत अच्छे इसके बन कर के तैयार होते हैं। तो ये देखिए, मैं पनीर को अच्छे से इसको तोड़ लेती हूँ और हाथों से अच्छे से इसे मसलना है। आप चाहें तो यहाँ किसी ग्रेटर में ऐसे घिस करके भी इसके रेशे हटा सकते हैं, लेकिन कोई बात नहीं है, मैं हाथों से इसे मसल करके अच्छे से बढ़िया बैटर को तैयार कर लूँगी। तो बस गदोड़ी से इसे अच्छे अच्छे से मलना है और ये थोड़ी ही देर में एकदम चिकना और बढ़िया सा हो जाएगा। लेकिन इसमें मैं और कुछ भी डालने वाली हूँ तो वीडियो छोड़कर बिल्कुल नहीं जाइएगा, पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। और अब मैं डाल रही हूँ यहाँ पर ये देखिए कॉर्नफ्लावर, आप इसके जगह पर तो यहाँ पर मैं एक चम्मच कॉर्नफ्लावर ऐड कर दी हूँ और इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। आवश्यकता पड़ेगा तो मैं एक, एक चम्मच और डालूँगी, लेकिन आप इसके जगह पर अरारोट भी डाल सकते हो जो कि हलवाई लोग यूज करते हैं। लेकिन मैंने जो जो चीज़ डाला है वही डाल के बनाइएगा, सच में बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा। तो चलिए मैं यहाँ पर एक चम्मच और ऐड कर रही हूँ और अब इसको मैं अच्छे से मसल मसल करके तैयार करूँगी। लेकिन मेरा पनीर ऑलरेडी थोड़ा सा गीला लग रहा है तो मैं इसमें एक चीज़ और डालने वाली हूँ। अगर आपका पनीर एकदम स्मूथ गाढ़ा है तो नहीं भी डाल सकते हो, लेकिन मेरा बहुत थोड़ा सा लूज है तो मैं इसमें एक चम्मच सिर्फ डाल रही हूँ मैदा। तो ये देखिए, और मैदा डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर देना है और बहुत ज़्यादा इसे फिर मसलने की ज़रूरत नहीं है। तो बस ये देखिए कितना अच्छा सा तैयार हो चुका है। और अब हम बनाएंगे इसके छोटे-छोटे से रसगुल्ले। तो बहुत अच्छे से बनते हैं, आप जितना साइज़ छोटा बड़ा रख सकते हैं उसी हिसाब से आप बनाइए। तो मैं इसके छोटे-छोटे बॉल बनाऊंगी क्योंकि ये ऑलरेडी फूल करके बड़े साइज़ के हो जाते हैं। तो चलिए इस तरह से हम छोटे-छोटे बॉल में पहले तोड़ लेते हैं और फिर इसके हम राउंड राउंड करके गोल गोल करके रसगुल्ले बनाएंगे। तो इसे बनाना बहुत आसान है फ्रेंड्स। ऐसे भी मेरे चैनल पे मिठाई की बहुत सारी रेसिपी डाली हुई है, रक्षाबंधन स्पेशल की भी है, तो आप जा करके उन्हें भी देखिए, आप सबको बहुत पसंद आएगा। तो ये देखिए मैं बस इतने छोटे साइज़ का बनाऊंगी, अभी ये फूल करके भी और बड़े साइज़ के हो जाएंगे। आप चाहें तो इससे भी छोटा बना सकते हैं। तो इसी तरह से हम बनाएंगे। तो चलिए पहले हम इधर साइड में चढ़ा देते हैं सिरा के लिए। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने कढ़ाई रख दी और इसमें एक कप डाल रही हूँ मैं चीनी और उसी कप से मैं दो कप पानी इसमें ऐड कर देती हूँ। और गैस को यहाँ मैं धीमा ही रखी हूँ और धीरे धीरे इस चीनी को हम इसमें मेल्ट होने देंगे। और जब तक हमारी चीनी इधर मेल्ट होगी हम उधर धीरे धीरे करके रसगुल्लों को बना करके तैयार कर लेंगे।
तो इधर हम चीनी को मेल्ट होने देते हैं और रसगुल्ले को हम बना करके रेडी कर लेते हैं। तो एक साथ ही हमारे ये दोनों काम हो जाएंगे, समय ज़्यादा नहीं लगेगा इस तरह से। तो ये देखिए मैंने सारे रसगुल्ले बना लिए और अब मैं यहाँ चीनी भी हमारी मेल्ट हो चुकी है, देखिए पूरा, और गरम अच्छे हो गई। थोड़ी सी आंच अब हम बढ़ा देंगे, तेज़ कर देंगे और तेज़ आंच पे ही हमें इस रसगुल्लों को तलना है। तो पहले हम सिंपल के लिए थोड़ा सा छोटा सा इसमें डालेंगे ताकि हमारे रसगुल्लों को चेक करना बहुत ज़रूरी है कि ये फूट करके बिखर तो नहीं रहे हैं। अगर ऐसा कुछ होगा तो हम इसमें बाकी की चीज़ें और थोड़ा सा ऐड कर सकते हैं। तो लेकिन हमारे यहाँ रसगुल्ला बिखर नहीं रहे हैं, बहुत अच्छे से इसमें तैर रहे हैं, देख सकते हैं। अब हम इसमें सारे रसगुल्लों को डाल देंगे और इनको इसी में हम पकाएंगे। तो देखा फ्रेंड्स कितना आसान है बनाना। बस इसे तेज़ आंच पे ही बनाना है, आंच को कम नहीं करना है और उसी में ये अच्छे से उबल करके तैर तैर करके पकेंगे। ढकना भी ज़रूरी नहीं है, आप चाहे तो इसे ढक सकते हैं, लेकिन मैं इसी तरह से इन्हें बनाऊंगी। और इसी तरह से हम साइड से इन्हें बीच-बीच में बस हिलाते रहेंगे। रसगुल्लों को टच नहीं करेंगे, लेकिन हाँ सिरा में चम्मच को साइड से ऐसे चलाते हुए बीच में करते रहेंगे। तो अभी ये सारे रसगुल्ले साइड में हैं, जब ये पक जाएंगे तो ये अपने आप सब किनारों को छोड़ देंगे। लेकिन यहाँ पर एक काम और करना है, जैसे सिरा आपका गाढ़ा हो जाता है तो इसमें चार पाँच चम्मच इस तरह से पानी को ऐड करना है। आप चाहें तो इस तरह से नहीं डाल करके पानी गर्म रख लीजिए साइड में और फिर उसे आप डाल सकते हो। तो बस इससे क्या होगा, जो सिरा हमारा गाढ़ा हो चुका है वो फिर से पतला हो जाएगा और रसगुल्लों हमारे अच्छे से इसमें पक कर के तैयार होंगे। तो देख सकते हैं कितने अच्छे से हमारे रसगुल्ले इसमें तैर रहे हैं। ऑलरेडी ये बहुत अच्छे से पक कर के तैयार हो जाते हैं। अब मैं इन्हें आपको थोड़ा सा पास से दिखाऊंगी, तो चलिए इनसे मैं थोड़ा पास करके दिखा देती हूँ। ये देखिए कितने अच्छे से खोल रहे हैं और साइज में डबल हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से इसे बनाना है, बहुत सिंपल तरीका है और बनाना बहुत आसान भी है और झटपट से ये बन जाते हैं। तो मैंने इन्हें रेडीमेड पनीर से बनाया है, घर का फाड़ करके पनीर बिल्कुल नहीं यूज की हूँ। तो इस तरीके से आप बना सकते हैं, बहुत आसानी से ये बन जाते हैं। तो अब इस मिठाई को मैं इसी तरह गैस बंद करके पूरा ठंडा होने दूंगी और तब आपको दिखाती हूँ। तो ये देखिए उसी कढ़ाई को मैं उसमें छोड़ दी थी, उसी तरह से ये पूरा ठंडा हो चुका है और अब आपको दिखा रही हूँ कितना ये जूसी बना हुआ है। एकदम अंदर बहुत अच्छे से इसका रस भरा हुआ है, एकदम जूसी और soft बने हैं। तो अब इन्हें हम एक एक करके थोड़ा थोड़ा सा रस निकालेंगे और बाहर इसे हम प्लेट में रख लेंगे।
तो पूरा रस हमें बिल्कुल नहीं निकालना है, बस थोड़ा थोड़ा सा ही निकाला है हमने। देखिए कितने साइज़ में बड़े हो चुके हैं ना, बहुत अच्छे बन कर के तैयार हुए हैं। और अब हम जो यहाँ rasmalai की रबड़ी, जो rasmalai जिसे कहते हैं, वो तैयार करके रखे हैं ना, उसी में हम सारे रसगुल्लों को डाल देंगे। तो इस तरह से आप चाहें तो इस rasmalai को ठंडी कर लीजिए, लेकिन मेरी ये हल्की सी गर्म ही है अभी, और इसी में मैं सारे डाल दूँगी और फिर इसे मैं ठंडा करके सर्व करूँगी। तब आप खाइए ठंडी ठंडी इस मिठाई को, बहुत गजब की लगती है। तो ये देखिए, और अब थोड़ी सी मैं इसको डेकोरेशन करूँगी। तो इसके ऊपर से मैं थोड़े से पिस्ता और काजू डाल करके इसे सजा देती हूँ। ऑलरेडी इसमें मेवा पड़े हैं, लेकिन थोड़ी सी डेकोरेशन करने के बाद बहुत अच्छे खूबसूरत दिखते हैं भी हैं और खाने में भी अच्छे। तो ये देखिए हमारे anguri rasmalai बन करके तैयार है। आपको कैसी लगी फ्रेंड्स कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। कमेंट में लिखना भूल जाते हैं आप लोग, कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो आप लोगों को ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ दोस्तों में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, फटाफट इसे शेयर कीजिए। और इस रक्षाबंधन में आप सभी लोग बनाइएगा, आप सबको बहुत पसंद आएगी। ये मैं एकदम परफेक्ट बोल रही हूँ कि एकदम परफेक्ट मिठाई हमारी बन करके तैयार हुई और बहुत अच्छे से ये बन जाती है। तो ये देखिए मैं इसे एक पीस आपको यहाँ पर काट करके भी दिखा दी, बहुत टेस्टी बनी है। तो फ्रेंड्स कैसी लगी ये रेसिपी कमेंट में ज़रूर लिखिएगा और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, दोस्तों में शेयर ज़रूर कीजिएगा। और फिर मैं मिलती हूँ इसी तरह की नई रेसिपी लेकर के। अभी रक्षाबंधन का समय आ रहा है तो नई नई रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो फ्रेंड्स फटाफट आप दोस्तों में ये रेसिपी शेयर कीजिए और आप लोग भी बनाइए और खाइए, एंजॉय कीजिए। और कैसी लगी है कमेंट करके ज़रूर बताइए। फिर मिलती हूँ।